हेलो एवरीवन, मेरा नाम लक्ष्य है और मैं भाटिया न्यूरोसाइकियाट्रिक हॉस्पिटल में एक काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट हूँ। तो जैसे कि हमने अपनी पहली वीडियो में ये देखा कि अटैचमेंट स्टाइल्स क्या हैं और वो कैसे हमारी relationships को इफ़ेक्ट करती है, तो आज हम Insecure Attachment की टाइप्स को जानने की कोशिश करेंगे। तो Insecure Attachment तीन तरह की होती हैं, जो है anxious attachment, avoidant attachment and disorganized attachment. Let's say कि एक फैमिली में थ्री चिल्ड्रन हैं और इसको और सिंप्लिसिटी में लाने के लिए हम उन्हें नेम दे देते हैं ए, बी एंड सी। अब हम बात करते हैं फैमिली ए की। फैमिलीज इस केस में बहुत बिजी होती हैं, तो उनको अपने बच्चों को देने के लिए टाइम नहीं होता, तो उनके बच्चों को ऐसा लग रहा हो रहा होता है कि शायद वो इग्नोर हो रहे हैं। तो ऐसे बच्चे आगे जाकर हद से भी ज़्यादा इमोशनल और इनसिक्योर होते हैं, क्योंकि उनकी वो बेसिक सेफ्टी नीड्स पूरी नहीं हो रही होती। अगर हम बात करें सोशल relationships की, तो उनके रिश्ते भी काफ़ी डिस्टर्ब होते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वो अकेला नहीं रह सकते, प्लस उनको ये डर होता है कि कोई इंसान उनको छोड़ के ना चला जाए। ऐसे बच्चे बड़े होके भी इनसिक्योर रहते हैं और वो एंजाइटी का शिकार हो रहे होते हैं। तो जब वह बड़े हो रहे होते हैं तो वह अटेंशन सीकर जैसी पर्सनालिटी को डेवलप करते हैं। तो इस तरह की अटैचमेंट को हम anxious attachment कहते हैं। अब हम बात करते हैं फैमिली बी की। फैमिली बी के पेरेंट्स अपने बच्चों को ध्यान नहीं दे पाते। अगर उनका बच्चा उनके पास कोई मसला लेके भी आ रहा है तो वो उसे सीरियसली नहीं लेते। अगर बच्चा रो भी रहा होता है तो वो उसको अवॉइड करते हैं। तो क्योंकि माँ बाप उनकी इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते, तो बच्चे को लगता है कि उसको अपने वो बेसिक सर्वाइवल नीड्स को पूरा करने के लिए खुद ही स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो ऐसे बच्चे फर्स्टली तो उदासी, एक अकेलापन और एक एंजाइटी महसूस करते हैं। लेकिन सेकेंडली इसका पॉजिटिव पॉइंट ये आता है कि वह अपने इमोशंस को साइड रख के जब अपनी वो बेसिक सर्वाइवल नीड्स को पूरा करने की कोशिश करते हैं तो वह समय से पहले सेल्फ डिपेंडेंट हो जाते हैं। तो ऐसे बच्चे आगे जाकर बड़े होके किसी से ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं रखते, ना ही वह किसी से कोई हेल्प सीक करने में कंफर्टेबल होते हैं और ना ही कभी वो ज़्यादा किसी के क्लोज ही जाते हैं। तो इस तरह की अटैचमेंट को हम कहते हैं avoidant attachment. अब हम बात करते हैं फैमिली बी की। फैमिली बी के पेरेंट्स अपने बच्चों को ध्यान नहीं दे पाते। अगर उनका बच्चा उनके पास कोई मसला लेके भी आ रहा है तो वो उसे सीरियसली नहीं लेते। अगर बच्चा रो भी रहा होता है तो वो उसको अवॉइड करते हैं। तो क्योंकि माँ बाप उनकी इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते, तो बच्चे को लगता है कि उसको अपने वो बेसिक सर्वाइवल नीड्स को पूरा करने के लिए खुद ही स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो ऐसे बच्चे फर्स्टली तो उदासी, एक अकेलापन और एक एंजाइटी महसूस करते हैं। लेकिन सेकेंडली इसका पॉजिटिव पॉइंट ये आता है कि वह अपने इमोशंस को साइड रख के जब अपनी वो बेसिक सर्वाइवल नीड्स को पूरा करने की कोशिश करते हैं तो वह समय से पहले सेल्फ डिपेंडेंट हो जाते हैं। तो ऐसे बच्चे आगे जाकर बड़े होके किसी से ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं रखते, ना ही वह किसी से कोई हेल्प सीक करने में कंफर्टेबल होते हैं और ना ही कभी वो ज़्यादा किसी के क्लोज ही जाते हैं। तो इस तरह की अटैचमेंट को हम कहते हैं avoidant attachment. तो अब हम बात करते हैं फैमिली सी की। फैमिली सी में ऐसा होता है कि फैमिली अपने बच्चों की एक बेसिक सर्वाइवल नीड्स को तो पूरा कर रही होती है, लेकिन जब वो उसे एक इमोशनल नीड्स जैसे कि उसको एक प्रॉपर टाइम, अटेंशन और केयर, जब ये सारी चीज़ें फैमिली उसे प्रोवाइड नहीं कर पाती तो कहीं ना कहीं बच्चे का एक डिसऑर्गेनाइज्ड बिहेवियर आना शुरू हो जाता है। और इस तरह के बिहेवियर में बच्चे के अंदर फियर एंड क्रेविंग्स दोनों साथ-साथ चलती हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उसके मन में वो डर चल रहा होता है कि कोई इंसान या कोई लव्ड वन उनका उन्हें छोड़कर ना चला जाए, या फिर उन्हें कहीं ना कहीं अपनों के लिए किसी तरह की क्रेविंग्स चल रही होती हैं। तो इस तरह की अटैचमेंट को हम Disorganized attachment कहते हैं। एंड लॉन्ग रन में ऐसे बच्चों के relationships भी अनस्टेबल ही रहते हैं। तो हमने देखा कि कैसे unhealthy attachment in parenting style हमारे बच्चों को इफ़ेक्ट करती है। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी, ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जानने के लिए आप हमारे चैनल the hermitage को सब्सक्राइब करिए। Thank you.